स्वागत है आपका फीफा फूस में आ गया है होस्टें दोस्त रहुर भोज बताने के लिए कि आखिरकार ये जो लगशरी बजट के लिए टास को रहा था इसका विजेता कौन बना क्या लाल टीम जो है लाल पर चम्मन लहरा रही है या फिर पीली टीम पीला पर चम्मन लहर बता रही है इस वीडियो में बताता हूं चैनल को सब्सक्राब नहीं किया तो फटाफट कर लें और बेल आइकन को सब्सक्राइब करें और फेस्बूक टूटे इंस्टा हर जगा पे मैं मौझे मुझे वहां पर सपोर्ट कर सकते हैं बात करते हैं दोस्तों राहुल वैद् की टीम जो की देबुलिना विकास गुपता अभीनाब और राकी सावन से बने वेते हैं तो यह टीम ने जीत हासिल कर ली है जी हां यह टीम जीत चुकी है और राहुलवैद एली और शौनाली अर्शी निकी इनकी टीम हार चुकी है और सबसे ज्यादा दोस्तों आपको बत यह टास्क जो है लगबग दो दिन तक चला पूरा लंबा चला हमें आज तो नहीं कल उसका रिजल्ट बताएंगे क्योंकि आज ही यह रिजल्ट पता चला है तो यहां पर दोस्तों यह टास्क के विजेता जो है रुबिना दिलायक लोग है और उनको प्रॉपर तरीकी से स खाये जा रही थी क्योंकि राहुल और एली को मालूम है कि निक्की तंबुली अगर उनके साथ है तो फिलिप मारेगी मारेगी चाहे कुछ भी हो जाए साम दाम डंडबेत का इस्तमाल करके निक्की तंबुली ने फाइनली दोस्तों जिता दिया है रुबिना दिलायक और बन बैठी है यहां पर वो लोगों के दिलों पर राज करने के बैठी हुई है दोस्तों आपको बता दो तो यहां पर एक बहुत बड़ा एलिगेशन भी लगा है कि यह और जो है रुबिना को इसलिए जिता रही है क्योंकि रुबिना की फैंस को इंप्रेस करना चाहती है और वोटिंग लेकर बचना चाहती है अब भी पता नहीं लेकिन निकी तंबुली का रिदे परिवर्तन तो हुआ है जब से वह आई है तब से तो हुआ है बताएं मुझे बने रहे चानल के साथ देखते रहें फीफा फूर्स